टीम इंडिया टेस्ट और वंडे सीरीज खेलने के लिए साउथ अफरीका पहुच चुकी है तीन मैचों की टेस्ट सीरीज का पहला मुकाबला 26 दिसंबर से शुरू होगा ये सीरीज भारते टीम के लिए काफी एहम होने वाली है साउथ अफरीका एक मातर ऐसी टीम है जिसकी सरजमी पर टीम इंडिया आज तक कोई टेस्ट सीरीज नहीं जीत पाई है साउथ अफरीका के पेच स्विंग, स्पीड और उच्छाल के लिए जानी जाती है यहाँ टीम इंडिया के बल्लेबास बहुत संगर्श करते हैं यही बज़ा है कि भारत का कोई भी कप्तान सीरीज जीतने में नाकाम रहा टीम इंडिया ने पिछल 29 साल में एक भी सीरीज साउथ अफरीका में नहीं जीती पहली बार भारत ने 1992-1993 में साउथ अफरीका में टेस्ट सीरीज के लिए थी चाट टेस्ट मैच के इस सीरीज में टीम इंडिया को एक शुनिर से हार का सामना करना पड़ा बारत ने कुल साउथ अफरीका में साथ सीरीज खेली है और सभी में हार जिलनी पड़ी इसके लावा साल 2017-2018 में हुई सीरीज में विराट एन कंपनी को दो एक सेहर का साम न करना पड़ा साउथ अफरीका के पिछे हमेशा सही इंग्लेंड और उस्ट्रिलिया की तरह रही है इंग्लेंड में बॉल स्विंग और सीम करती है जबकि अश्ट्रिलिया मैदान पर एक्ष्टा बाउंस देखने को मिलता है अफरीका मैदानों पर गेंज स्विंग और सीम भी करती है और बाउंस भी अच्छा होता है बाहुजुद दिसके टीम इंडिया के दिगज रन बनाने में नहीं चूके साउथ अफरीका में टीम इंडिया की तरफ से सबसे जादा रन बनाने वले खिलाडियों के लिश्ट में पहला नमबर सचिन तंदूलकर का आता है जिन्होंने अफरीकी जमीन पर 15 मुकाबले खेले जिसमें 1161 रन बनाए दूसे नमबर पर राखोल्ट रविड है जिन्होंने 11 टेस्ट मैच खेले और 624 रन बनाए तो पाचवे नमबर पर सौर अफगाउंगली है जिन्होंने 8 मुकाबले साउट अफरीका में खेले और 506 रन बनाए ऐसा नहीं है कि टीम इंडिया को बाउंसी विकेट पर खेलने में देख करता आती है बलकि ये बाउंसी ट्राइक मेजवान टीम को भी भारी पड़ता है क्योंकि टीम इंडिया के गेंबाद प्रोटियाज टीम को परिशान कर चुके हैं बारती टीम की ओर से इस दोरे पर रविच चंदर अर्श्वेन में स्पिनर के तौर पर गए हैं अफरीकी मैदानों पर लेक्स्पिनर का दर्मदार प्रदर्शन देखने को मिला है और टीम इंडिया को इस सीरीज में एक लेक्स्पिनर की कमी खल सकती है क्योंकि लेक्स्पिनर अफरीका का हमेशा काल बार